Hello student, welcome to chemistry with Aryan Tiwari. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके I T JEE, NEET या फिर बोर्ड के बोर्ड के एग्जाम में बहुत ज़्यादा इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं न्यूमेरिकल। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं इसमें। पहला हमें जो पढ़ना है molar conductivity, दूसरा जो है हम लोग बात करेंगे Equivalent conductance या Equivalent conductivity के बारे में बात करेंगे और उसके हम रिलेशंस को देखेंगे और लास्ट में हम उसके न्यूमेरिकल को हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जो molar conductivity है इसको क्या कहेंगे। देखिए molar conductivity या कंडक्टेंस की अगर हम बात करें तो क्या कह रहा है, कंडक्टेंस यानी हम कह सकते हैं कंडक्टिंग पावर, यानी किसी सॉल्यूशन का जो कंडक्टिंग पावर होता है, यानी कितना ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी उसमें पास हो सकता है, उसी को क्या बोलते थे हम, कंडक्टेंस बोलते थे। तो अब ये कह रहा है कि हमारे पास molar conductance है। मोलर मतलब क्या होगा, मोलरिटी से है, यानी मोलरिटी मतलब क्या आता है, वन मोल पर लीटर। अगर हम वन मोल पर लीटर कोई इलेक्ट्रोलाइट ले लेते हैं, इलेक्ट्रोलाइट मतलब जैसे नमक ले लिए हमने और उसको डिजॉल्व कर लिया, तो उसमें जो आयंस प्रोड्यूस होंगे उस आयन की वजह से जो कंडक्टिंग पावर आएगा, ठीक है, उसी को क्या बोलेंगे हम, molar conductance बोलेंगे। तो हमने पिछले वीडियो में कंडक्टिव, conductivity के बारे में बात किया था, तो उसको आप देख सकते हैं वीडियो को। ठीक है, तो हमने बात किया था कि अगर हमारे पास कोई एक सेल है, क्या है आपका सेल है ऐसे, ठीक है, तो इसमें हमने सेल सपोज किया था कि एक क्यूब है, क्या है, क्यूब है। तो ये जो जैसे हम जिस कमरे में बैठे हैं वो लेफ्ट वाला, लेफ्ट उस कमरे का अगर हम क्यूब समझ लें तो इसका जो लेफ्ट वाला जो वाल होगा, दीवार होगी, उसको हम क्या मान लें कि एक ये क्या है आपका एक इलेक्ट्रोड है, और राइट वाला जो दीवार होगा, ठीक है, उसको हम क्या मान लें, एक दूसरा हम इलेक्ट्रोड सपोज कर लेते हैं। क्लियर। अब इसमें हमने क्या किया, यहाँ से इलेक्ट्रोलाइट डाल दिया, क्या कर दिया हमने, इलेक्ट्रोलाइट। तो इलेक्ट्रोलाइट मतलब जैसे NaCl डाल दिया, KCl का एक सॉल्यूशन डाल दिया, ठीक है, इस टाइप से कोई इलेक्ट्रोलाइट है। और इलेक्ट्रोलाइट के बारे में मैंने पूरा वीडियो बताया है, तो उसको भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको मिल जाएगा आइकॉन बटन पे। ठीक है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइट जो है आपका मैंने बताया था वीक इलेक्ट्रोलाइट, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, तो उसके बारे में भी आप देखना है, देख सकते हैं। तो अब यहाँ पे बात कर रहा है कि इलेक्ट्रोलाइट को हमने क्या किया, डिजॉल्व करके इसमें भर दिया। ठीक है, अब वो इलेक्ट्रोलाइट कह रहा है कितना, अब कह रहा है मोलर है, मोलर मतलब मोलर, ठीक है, यानी वन मोल, यानी ये जो इलेक्ट्रोलाइट है वो कितना लेना है, वन मोल। ठीक है, तो हमने वन मोल इलेक्ट्रोलाइट ले लिया, या सपोज करते हैं कि NaCl ले लिया, तो एक N A, एक मोल NaCl की वजह से क्या होगा, जो आयंस बनेंगे, यानी हम कहेंगे Na प्लस बनेगा और Cl माइनस बनेंगे, तो जितने भी आयंस आएंगे उसकी वजह से जो इसकी कंडक्टिंग पावर होगी उसी को क्या बोलेंगे हम, molar conductance बोलेंगे। ठीक है, तो कंडक्टिंग पावर, ठीक है, of all the ion produce by one mole of the electrolyte is called the, ठीक है, molar conductivity. ठीक है, तो ये हो गया आपका। तो इसी को अगर हम देखें तो इसका हम मैथमेटिकल डेरिवेशन कैसे कहेंगे, अगर इसको देखेंगे रिप्रेजेंटेशन का तो it is represented by lambda M. Definition लिखना है तो यहाँ से आप लिख सकते हैं, it is defined as the conducting power of all the ion. Conducting power जो होती है इसकी, all the ions produce by dissolving one mole, यानी one mole of electro of an electrolyte. तो एक मोल इलेक्ट्रोलाइट को अगर हम डिजॉल्व कर दे रहे हैं तो जो आयंस प्रोड्यूस होंगे उसकी वजह से जो कंडक्टिंग पावर होगी उसी को क्या बोलेंगे हम, molar conductivity बोलेंगे। क्लियर। अब इसको हमें क्या करना है, मैथमेटिकल डेरिवेशन में लाना है। तो आपको मैंने कल बताया था कि इसमें अगर देखें तो अगर इसका जो लेंथ है, हमने देखा था कि वन सेंटीमीटर हो और इसका जो एरिया था क्रॉस क्रॉस सेक्शन एरिया जो था, ठीक है, वो कितना area of cross section one centimetre square था। तो इसी को क्या बोलते थे, तो इसकी वजह से जो इसका कंडक्टेंस आया था तो इसी को बोलते थे हम कप्पा। क्या बोलते थे हम, कप्पा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं लेमडा एम इक्वल टू क्या होगा, तो इसका जो कंडक्टेंस होगा तो इसके कंडक्टिव कंडक्ट यानी conductivity को क्या बोलते हैं हम, कप्पा बोलते हैं, या इसी को हम specific conductivity कहेंगे। क्या बोलेंगे हम, specific conductivity जो होती है वो होती है कप्पा। और इसका जो वॉल्यूम होगा, इसका कोई वॉल्यूम होगा, अब वो वॉल्यूम है वो बी है। अब ये चूंकि वन मोलर आपने ले लिया है तो हम मोलर वॉल्यूम कहेंगे, वी एम कहेंगे, क्लियर। तो cup lambda M equal to क्या लिखोगे, कप्पा इंटू वी एम, ये मिल गया हमें। अब अगर हम बात करें तो अगर हम कंसंट्रेशन देखें तो कंसंट्रेशन किसे कहते हैं, तो कंसंट्रेशन ये बोलते हैं कि नंबर ऑफ सोल्यूट, किसी का भी हमने कंसंट्रेशन निकालना होता है तो क्या लिखते हैं, नंबर ऑफ सोल्यूट, ठीक है, present in one litre solution, ठीक है। तो वॉल्यूम ऑफ द सॉल्यूशन कह सकते हैं, कितना है, वन लीटर है। तो इसको हम देखें तो सी एम इक्वल टू क्या है, नंबर ऑफ सोल्यूट, सोल्यूट की जगह पर हम क्या लेना है यहाँ पर, इलेक्ट्रोलाइट लेना है। क्या लेना है हमें, इलेक्ट्रोलाइट लेना है, यानी जैसे एन ए सी एल लेना है, ठीक है। तो यह वन मोल हो जाएगा। और यहाँ वॉल्यूम जो लेना है वो क्या है आपका वी, वॉल्यूम को क्या कहेंगे हम, वी, ठीक है। तो वन लिए हैं तो वन मोलर कहेंगे ऐसे, ठीक है। तो हम कहेंगे सी एम इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन बाई वी. तो अगर हम वी एम इक्वल टू देखें तो वन बाई क्या हो जाएगा, सी एम। तो यहाँ देखिए वी एम है, इसको हटा करके हम क्या लिख सकते हैं, लेमडा एम इक्वल टू क्या हो जाएगा, कप्पा वन बाई क्या हो जाएगा, सी एम हो जाएगा, या कप्पा बाई सी एम कर सकते हैं, या सी भी कहीं कहीं लिखा जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। रिप्रेजेंटेशन है अलग अलग बुकों में अलग अलग दिया होगा, उसे कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप या तो यहाँ सी लिखो या तो आप सी एम लिखो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ सी एम इसलिए है तो कह सकते हैं मोलर कंसनट्रेशन है, क्लियर। अब ये हो गया। अब एक और चीज़ देखेंगे कि अगर रिलेशन देखें तो आप मोलरिटी वाला पढ़े होंगे। मोलरिटी किसको बोलते हैं, मोलरिटी में देखेंगे कि number of moles, number of moles कहेंगे ऑफ इलेक्ट्रोलाइट। यहाँ पर सोल्यूट हम ले लिखते थे पहले, अब क्या लिखेंगे हम, इलेक्ट्रोलाइट लिखेंगे। डिवाइडेड बाय क्या होगा, volume of the solution, volume of the solution किसमें, लीटर में। अगर इसी को हम एम एल में लिखें, क्या लिखें हम, एम एल में लिख दें, तो यहाँ पर क्या करते थे, वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करते थे, ठीक है। ये नाइन्थ में पढ़े होंगे, इलेवंथ में भी पढ़े हैं, ट्वेल्थ में भी पढ़े हैं। अब यहाँ पर देखेंगे तो इसका मतलब है कि अगर देखें तो वन एम एल इक्वल टू कितना होता है, वन सेंटीमीटर क्यूब होता है। वन एम एल इक्वल टू कितना होता है, वन सेंटीमीटर क्यूब है। तो इस एम एल को हम क्या हटा दें, यहाँ पर हम सेंटीमीटर क्यूब लगाने कोई दिक्कत नहीं होगी। अब देखो मोलरिटी को हम कहेंगे एम है, नंबर ऑफ मोल्स कितना लेना है, कह रहा है वन मोल लेना है, तो यहाँ वन हो जाएगा। यहाँ वॉल्यूम कितना है आपका, वी हो गया, और यहाँ क्या है वन थाउजेंड है, तो इसी को हम वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो मोलरिटी इक्वल टू क्या ले सकते हैं, वन थाउजेंड बाई वी, ठीक है। अब ये हो गया। अब यहाँ पर वी जो है, अगर इसी को हम वी एम लिखें मोलरिटी ऐसे, ठीक है, तो यहाँ वी एम इक्वल टू क्या लिखा जा सकता है, तो वन थाउजेंड बाई क्या लिख सकते हैं, एम, वन थाउजेंड बाई क्या लिख सकते हैं, one, one, one thousand by M. अब यहाँ पर देखेंगे तो लेमडा एम अगर इसको हम पुट कर दें तो कप्पा हो जाएगा, और वी एम के जगह पर क्या लिख सकते हैं, thousand by M, thousand by M हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा क्या मिल गया, एक फाइनल फार्मूला मिल गया। तो इन तीनों से क्या हो सकता है, न्यूमेरिकल पूछा जा सकता है, ठीक है। अब यहाँ पर लिखना होगा वेयर, वेयर कप्पा क्या है, तो हम कहेंगे specific conductivity है, specific conductivity या कंडक्टेंस है, ठीक है। और उसके बाद एम क्या है, एम बोलेंगे हम मोलरिटी है, क्या है आपका, मोलरिटी है, ठीक है। ये मिल गया हमें, इसका फार्मूला मिल गया लैम्डा एम, ठीक है। तो यानी molar conductivity का हमें क्या करना है, यूनिट, यूनिट बहुत ही जरूरी है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमने बात किया था कि यूनिट ऑफ लैम्डा निकालना है, तो कप्पा की यूनिट हमने बात कर लिया था पिछले वीडियो में। तो क्या होता था आपका, तो कहते थे साइमन होता था और सेंटीमीटर क्या होता था, इनवर्स। तो साइमन सेंटीमीटर इनवर्स होता था, ठीक है, ये हमें पता है। उसके बाद यहाँ पे अगर बात करें तो यहाँ पर वन थाउजेंड है तो इसका कोई यूनिट नहीं होगा। मोलरिटी का जानते हैं कि मोल पर लीटर होता है, लेकिन यहाँ पर हमने मोल पर लीटर ने ना लेकर के क्या लिया है, सेंटीमीटर क्यूब लिया था। तो मोल पर क्या हो गया आपका, सेंटीमीटर क्यूब रखना है। अब इसको क्या करना है, ऊपर लेकर जाना है, ठीक है। तो हो जाएगा siemens centimetre inverse into centimetre cube, ठीक है, और मोल जो होगा डिवाइड बाय क्या हो जाएगा आपका मोल। अब यहाँ ये, ये क्या होगा, कट जाएगा, तो क्या हो जाएगा आपका साइमन सेंटीमीटर स्क्वायर बचेगा और मोल ऊपर आएगा तो मोल इनवर्स हो जाएगा। तो siemens centimetre square mole inverse. और मैंने बात किया था कि आप इसके जगह पर क्या लिख सकते हो, ठीक है, तो साइमन लिख सकते हो, ठीक है। साइमन के जगह पर क्या लिख सकते हो, तो हमने बात किया था कि ओम इनवर्स भी लिखा जा सकता है, ओम इनवर्स सेंटीमीटर सेंटीमीटर स्क्वायर और उसके बाद मोल इनवर्स, या तो ऐसा भी ले सकते हो। एक और यूनिट आप लिखना चाहते हो तो उसके भी यूनिट लिख सकते हो, इसको बोलते थे महो, ऐसे था महो लिख सकते हो, महो हो जाएगा, उसके बाद सेंटीमीटर स्क्वायर मोल इनवर्स। तो ये तीन तरीका होता है इसका यूनिट में। अगर हम एसआई यूनिट लिखते हैं, कौन सा यूनिट, एसआई यूनिट लिखते हैं, तो साइमन, ठीक है, मीटर स्क्वायर भी लिखा जाता है, मोल इनवर्स भी लिखा जाता है। ऐसे कहीं कहीं आपको एसआई यूनिट अगर पूछेगा तो ये याद रखेंगे, ठीक है, साइमन मीटर स्क्वायर और मोल इनवर्स, ऐसा भी हम ले सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका molar conductivity. अब बात कर तो दूसरा टॉपिक हम बात करते हैं यहाँ पर Equivalent conductance और Equivalent conductivity, ठीक है। तो जैसे अभी हमने बात किया था molar conductance, तो molar conductance में हमने सॉल्यूशन जितना लिया था वन मोलर सॉल्यूशन हमने लिया था, उसी टाइप से इसमें भी लेना है, कितना लेना है, वन इक्विवेलेंट वेट लेना है, कितना, वन इक्विवेलेंट। तो वन इक्विवेलेंट हमें क्या करना है, वन ग्राम इक्विवेलेंट हमें सॉल्यूशन लेना है और उस सॉल्यूशन को हमें डिजॉल्व कर लेना है, यानी उसको बोलेंगे हम इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन। तो इलेक्ट्रोलाइटिक जो सॉल्यूशन होगा उसको हम क्या करेंगे, इसमें फिल कर देंगे। वो कितना होगा, कह रहा है कि वन ग्राम होगा, one gram equivalent, one gram equivalent. तो वन ग्राम इक्विवेलेंट अगर वन लीटर सॉल्यूशन में डिजॉल्व है तो उसी को क्या बोलते हैं हम, नॉर्मल सॉल्यूशन, यानी वन नॉर्मल सॉल्यूशन बोल सकते हैं। क्या है, वन नॉर्मल, यानी इस सॉल्यूशन की जो नॉर्मलिटी है वो कितना है, वन है, ठीक है। तो इसकी वजह से जो आयंस प्रोड्यूस होंगे और उस आयनों की वजह से कह सकते हैं कि जो कंडक्टिंग पावर आएगा या जो कंडक्टेंस होगा उसी को क्या बोलेंगे हम, Equivalent conductance बोलेंगे। अब इसको डिफाइन करना है तो आप इसको स्क्रीनशॉट लेकर लिख सकते हैं, it is defined as the conducting power of all the ions produce by dissolving, ठीक है, produce by dissolving one gram equivalent. वहां पर क्या था, वन मोल था, यहाँ पर हमने चेंज कर दिया खाली कितना, one gram equivalent of an electrolyte in solution, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि conducting power of all the ions produce by the One gram equivalent of electrolyte in the solution is called the equivalent conductivity, ऐसा भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। अब इसको हम मैथमेटिकली, अब इसको रिप्रेजेंटेशन कैसा होगा, इसको अगर रिप्रेजेंट करना होगा तो लैम्डा ई क्यू से रिप्रेजेंट करेंगे हम लोग, ठीक है। अब यहाँ पे जो है अगर बात करें तो इस सॉल्यूशन को हमने क्या किया, इसमें सेल में डाल दिया। तो इसका कह रहा है कि अगर इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जो है वो कितना है, वो वन, वन सेंटीमीटर स्क्वायर है। और अगर बात करें यहाँ से यहाँ तक का जो लेंथ है वो कितना है, वन सेंटीमीटर है। तो हमने बात किया था तो इसका जो कंडक्टेंस होगा उसी को क्या बोलते हैं हम, specific conductance या conductivity बोलेंगे। इसको हम रिप्रेजेंट करते थे कप्पा, क्या लिखते थे हम, कप्पा, ठीक है। तो कप्पा हो गया। अब यहाँ पर लिख सकते हैं हम कि लैम्डा ई क्यू यानी Equivalent conductance इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, कप्पा, यानी स्पेसिफिक जो कंडक्टेंस आएगा ये हो गया। अब उसके बाद क्या करेंगे कि इसमें जो हमने वॉल्यूम फिल किया, जो इलेक्ट्रोलाइट का वॉल्यूम है उसको हम यहाँ से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो टोटल हमें पता चल जाएगा कि इसका Equivalent conductance कितना है, ठीक है। तो यहाँ पर बी ई क्यू लिखेंगे, वहाँ पर हम बी एम लिखते थे, यहाँ पर क्या लिखेंगे, बी ई क्यू लिख सकेंगे, हालांकि बी भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और हमने वहाँ पर देखा था कि अगर हम बात करें तो कंसंट्रेशन जो था वन बाई बी लिखते थे, यहाँ पर भी वही बात है, तो हम लिख सकते हैं सी ई क्यू लिख सकते हैं, यहाँ पर क्या होगा बी ई क्यू लिख सकते हैं, या हम कह सकते हैं B E Q equal to क्या हो जाएगा one by C E Q लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, lambda E Q equal to अगर हम इसको हटाएं तो बी ई क्यू की जगह पर क्या लिख सकते हैं, वन इंटू क्या लिख सकते हैं, सी ई क्यू लिख सकते हैं, क्लियर। अब एक और एक फार्मूला हमें यहाँ पे मिल गया, ठीक है। अगर हम इसको नॉर्मलिटी, अगर देखो वन ग्राम इक्विवेलेंट अगर वन लीटर सॉल्यूशन में डिजॉल्व कर दिए हो, ठीक है, तो उसी को क्या बोलते हैं हम, नॉर्मलिटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, नॉर्मलिटी। तो वहाँ पर हमने जैसे फार्मूला देखा था कि जो मोलरिटी तो ये जो वहाँ पे हमने जो फार्मूला देखा था वो देखा था कि हमने लैम्डा एम इक्वल टू क्या देखा था, हमने कप्पा देखा था, अपान क्या था, एम था, इंटू क्या होगा वन थाउजेंड था, ठीक है। अब इसको भी क्या करना है, मोलरिटी की जगह पर क्या लेना है हमें, देखो वहाँ पर हमने वन मोलर लिया था, यहाँ पर हमें नॉर्मल कर देना है, बस इतना ही अंतर है। तो हमें क्या करना है, lambda E Q equal to क्या करना है, कप्पा हो जाएगा इंटू वन थाउजेंड बाई क्या लिख लेना है, एन लिख लेना है, क्लियर। और वेयर एन जो होगा वो क्या होगा, नॉर्मलिटी ऑफ द सॉल्यूशन होगा, ठीक है। तो where N equal to normality, normality of the electrolyte या सॉल्यूशन ले सकते हैं, इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है। अब इसके बाद अगर बात करें यहाँ पे कप्पा है तो कप्पा को क्या बोलेंगे हम, specific conductance बोलेंगे। क्या बोलेंगे हम, specific conductivity या कंडक्टेंस बोलेंगे, ठीक है। और लैम्डा ई क्यू तो जानते हैं कि molar conductance यानी Equivalent conductance है, ठीक है। तो ये हमें समझ में आ गया। अब इसका हम क्या करते हैं, एक यूनिट निकाल लेते हैं, ठीक है। तो unit of lambda E Q equal to क्या हो जाएगा, तो अभी हमने देखा जो फार्मूला क्या था, लैम्डा ई क्यू था इक्वल टू कप्पा था, अपान क्या था, एन था, ठीक है, इंटू वन थाउजेंड था, क्लियर, ये हमने देखा था। अब इसी का यूनिट निकालना, तो unit of E Q, lambda E Q equal to क्या हो जाएगा। अब कप्पा की जो यूनिट था वो क्या था, साइमन सेंटीमीटर इनवर्स था, साइमन सेंटीमीटर इनवर्स था। और इसके बाद नॉर्मेलिटी है, ठीक है, तो नॉर्मेलिटी का अगर हम देखें तो इसका क्या हो जाएगा, तो इसको हम वन बाई ले सकते हैं, तो नॉर्मेलिटी है, तो नॉर्मेलिटी का क्या होता है, इक्विवेलेंट बाई लीटर, यानी वन ग्राम इक्विवेलेंट, ठीक है, यानी ग्राम इक्विवेलेंट जो होता है वो कितने लीटर सोल्यूशन में डिजॉल्व है, तो कह रहा है कि कितने लीटर में, तो लीटर हम कहेंगे ये लीटर है, और लीटर को अगर हम देखें तो इसकी इसमें चेंज कर सकते हैं सेंटीमीटर में, तो ये हो जाएगा आपका सेंटीमीटर, तो लीटर को सेंटीमीटर चेंज करोगे तो सेंटीमीटर क्यूब आ रहा था, तो यहाँ पर वन थाउजेंड जो हमने वहाँ पर चेंज किया था उसी टाइप से हम कह सकते हैं यहाँ पर भी चेंज करेंगे, और वहाँ मोल की जगह पर क्या लिखना है, इक्विवेलेंट लिखना है, बस इतना बात ध्यान में रखना है। ये क्या हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा, तो हम कह, कह सकते हैं साइमन सेंटीमीटर इनवर्स हो जाएगा, और उसके बाद सेंटीमीटर क्यूब हो गया, और इक्विवेलेंट ऊपर जाएगा तो इनवर्स हो जाएगा, ठीक है। ये अब इसको कैंसिल आउट करोगे तो साइमन हो जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, इक्विवेलेंट इनवर्स हो जाएगा, बस ई क्यू लिख देना है, क्लियर। तो ये हो जाएगा उसका यूनिट, तो siemens centimetre square equivalent inverse, ये एक यूनिट बन जाएगा। जैसे हमने वहाँ पर molar conductance में देखा तो वहाँ पर हमने मोल इनवर्स लिखा है, यहाँ पर क्या लिखना है, इक्विवेलेंट इनवर्स, बस और सब, सब सेम है। दूसरा यूनिट क्या लिख सकते हो, तो साइमन को हम क्या लिख सकते हैं, ओम इनवर्स भी लिख सकते हैं, तो यहाँ ओम इनवर्स हो जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा और इक्विवेलेंट इनवर्स, ये भी एक यूनिट बन जाएगी, ठीक है। और अगर आपको एस आई सिस्टम में लिखना है तो एस आई में अगर देखें तो साइमन हो जाएगा और मीटर स्क्वायर हो जाएगा और इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, इनवर्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी ऐसा यूनिट लिखा जा सकता है। और एक महो वाला लिख सकते हैं इसको, महो सेंटीमीटर स्क्वायर और इक्विवेलेंट इनवर्स, तो ये भी लिखा जा सकता है। तो इसके यूनिट्स जो है हमने देख लिया और इसके बारे में तो यहाँ पे बात करते हैं relationship between lambda M and lambda E Q. ये क्या होता है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, न्यूमेरिकल में बहुत काम आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम रिलेशन देखना है तो क्या लिखेंगे हम, लेमडा एम बाई लिखेंगे लेमडा ई क्यू। तो अभी हमें पता है कि लेमडा एम की वैल्यू फार्मूला जो होता है वो क्या होता है, कप्पा इंटू वन थाउजेंड होता है, डिवाइडेड बाई क्या होता है, एन एम होता है। और divide by lambda E Q की अगर बात करें तो कप्पा लिखते हैं इंटू वन थाउजेंड लिखते हैं, डिवाइड बाई क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा, ठीक है। कप्पा कप्पा क्या हो जाएगा, कैंसिल, वन थाउजेंड वन थाउजेंड से कैंसिल हो जाएगा, एन जाएगा ऊपर, तो lambda M by lambda E Q लिख सकते हैं, इक्वल टू क्या हो जाएगा, एन बाई एम, यानी normality divide by molarity, ठीक है। तो यहाँ ध्यान में रखेंगे फार्मूला हो गया। यहाँ ले सकते हैं वेयर, अगर आपको पता है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन एग्जाम में अगर रिटन एग्जाम हो रहा है तो आपको लिखना ही पड़ेगा वेयर एन इक्वल टू क्या होगा, नॉर्मेलिटी होगी, नॉर्मेलिटी, और एम इक्वल टू क्या होता है, मोलरिटी होती है, ठीक है, मोलरिटी। अब यहाँ पे अगर बात करें तो यहाँ देखो एन अपान एम की यानी नॉर्मलिटी बाई मोलरिटी का अगर हम क्या करते हैं, कैंसिल आउट करते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर हमें क्या मिलता है आपको, देखिए नॉर्मलिटी और मोलरिटी का फार्मूला लग करके सॉल्व करते जाओगे, ठीक है, तो यहाँ पर आपका आता है जेड। जेड जो होता है उसे क्या बोलते हैं, वैलेंसी फैक्टर बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम, वैलेंसी फैक्टर या जेड फैक्टर बोलते हैं। कहीं कहीं किसी किसी बुक में एन से भी रिप्रेजेंट करते हैं, तो एन बाई N N by M equal to क्या होगा, एन, ऐसा भी लिखा जा सकता है, ठीक है। तो आप हम लोग क्या करेंगे, जेड फैक्टर से यानी जेड से हम क्या करेंगे, सपोज करेंगे, और जेड मतलब होता है वैलेंसी फैक्टर, ये ध्यान में रखना है, वैलेंसी होता है, ये ध्यान में रखना है। तो एन इक्वल टू क्या होगा, जेड इंटू एम हो जाएगा, ऐसे याद रखना है। तो नजम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, नजम, न उसके बाद हो गया जम, नजम, ठीक है। तो इसे हम नजम से याद कर सकते हैं। एन इक्वल टू नॉर्मलिटी होगा इक्वल टू जेड, जेड मतलब फैक्टर होता है, ये मतलब मोलरिटी, क्लियर, ये होता है। तो अगर हम देखें इसको हम यहाँ पुट कर दें तो lambda M upon lambda E Q equal to क्या हो जाएगा, जेड हो जाएगा, क्या हो जाएगा आपका, जेड हो जाएगा। और lambda M equal to Z into क्या हो जाएगा, एम लेमडा ई क्यू, ठीक है। तो इसको कैसे याद रखना है, तो देखो ये तो लेमडा आपको याद ही होगा, यहाँ पर बात करें एम यानी लेमडा मोलर यानी molar conductivity, तो molar conductivity है, यहाँ पर ई क्यू है, यहाँ जेड है, ठीक है। तो मजाक एम हो गया, एम से माँ याद रखो, जेड से जा याद रखो, ई क्यू से का, तो मजाक, मजाक से याद रखेंगे मजाक, ठीक है। तो यानी लैम्डा एम इक्वल टू क्या होगा, जेड इंटू ई क्यू होगा, लैम्डा ई क्यू होगा, जिसको हम लैम्डा को क्या बोलेंगे, हम जेड फैक्टर होगा, जिसे हम वैलेंसी फैक्टर बोलेंगे। अब जेड फैक्टर कैसे निकलेगा उसको समझेंगे। जैसे कह सकते हैं फॉर इलेक्ट्रोलाइट, अब कोई हमारे पास इलेक्ट्रोलाइट है, जैसे हमारे पास क्या है, एन ए सी एल है, क्या है, एन ए सी एल है, और इसका हमें जेड फैक्टर निकालना है, तो जेड कितना होगा, तो अगर इसको आप डिसोसिएट करोगे तो एन ए प्लस होगा और सी एल माइनस होगा। तो या तो आप टोटल प्लस वाला साइन चूज करोगे या तो माइनस, दोनों नहीं चूज करना है कि वन वन टू हो गया, ऐसा गलत हो जाएगा। केवल आपको क्या करना है, प्लस या फिर माइनस लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये वन प्लस है तो जेड इक्वल टू कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, या माइनस वन है तो Z equal to minus one होगा, ठीक है। या हम कहेंगे सी ए सी एल टू है, तो सी ए सी एल टू में बात करेंगे तो सी ए क्या होगा आपका टू प्लस है और टू सी एल माइनस है। तो यहाँ पर के देखो चार्ज कितना है, टू प्लस है, तो वैलेंसी कितनी हो जाएगी, टू। ऐसे ध्यान रखें जेड फैक्टर कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। या माइनस देखोगे तो वन सी एल पर वन माइनस है तो टू सी एल पर टू फैक्टर हो जाएगा, यानी जेड इक्वल टू टू हो जाएगा। उसी टाइप से अगर हमारे पास एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम सल्फेट, तो ए एल टू होता है और एस ओ फोर का होल थ्राइस होता है। तो इसको आप ब्रेक करते हो तो एल्यूमिनियम कितना हो जाएगा आपका, थ्री प्लस ब्रेक होता है, और यहाँ पे टू है तो टू हो जाएगा, और सल्फेट जो है वो S O four two minus बनाता है, यहाँ पे थ्री हो गया, तो थ्री टू जा सिक्स, तो जेड इक्वल टू कितना लिखना है आपको, सिक्स, ठीक है, ये हो जाएगा। और इसी टाइप से अगर हम बात करते हैं कि जैसे मान लीजिए कभी कभी क्या होता है, सल्फेट आयन पूछेगा, तो सल्फेट आयन एस ओ टू है ना, तो टू माइनस तो जेड इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका, जेड इक्वल टू हो जाएगा टू, ठीक है। इसी टाइप से अगर आपको फॉस्फेट आ गया तो फॉस्फेट है तो फॉस्फेट पर थ्री माइनस होता है, तो जेड इक्वल टू कितना आ जाएगा आपका, थ्री हो जाएगा। तो इस टाइप से हमें जेड फैक्टर्स मिलते हैं, ठीक है। तो ये हमने देख लिया। अब इसके हम न्यूमेरिकल को समझते हैं, न्यूमेरिकल किस टाइप से पूछे पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे हमने एक सोल्यूशन लिख दिया है, देखिए यहाँ क्वेश्चन लिख दिया है, देखिए conductivity ऑफ कह रहा है जीरो पॉइंट टू मोलर सोल्यूशन है, यानी के सी एल है, ठीक है। तो के सी एल की जो मोलरिटी यानी कंसंट्रेशन है वो कितना है, जीरो पॉइंट टू मोलर है। तो अगर हम गिवन पहले क्या लिखेंगे, कंडीशन में क्या क्या गिवन है, तो मोलरिटी यानी एम इक्वल टू दिया है जीरो पॉइंट टू जीरो गिवन है, ठीक है, मोलर। उसके बाद कह रहा है solution at two ninety eight kelvin is, कह रहा है साइम जीरो पॉइंट Zero point zero two five siemens centimetre inverse. तो कह रहा है conductivity of zero zero point two zero molar K C L solution, यानी कह सकते हैं कि के सी एल का zero point two zero molar जो सोल्यूशन है उसका जो conductivity है वो कितना है आपका zero point zero two five है। तो इस conductivity को किससे रिप्रेजेंट करेंगे, कप्पा से। देखो कभी कभी जो है स्टूडेंट में कंफ्यूजन आ जाता है कि जो conductivity है वो हम कप्पा लिखें या फिर हम जी लिखें। तो अगर आपको ऐसा कोई कंफ्यूजन है तो ये ध्यान में रखेंगे, इसके यूनिट से आप पहचान सकते हो इजीली। यहाँ देखो यूनिट जो दिया है वो साइमन सेंटीमीटर इनवर्स दिया है, ठीक है। तो कभी कभी ये कह सकता है कंडक्टेंस, यहाँ conductivity दिया है तो थोड़ा सा क्लियर है, यहाँ कप्पा होगा, लेकिन अगर कंडक्टेंस दे दिया, कंडक्टेंस ऑफ, तो ये समझ जाएंगे कि ये भी क्या होगा, अगर यूनिट दिया है साइमन सेंटीमीटर इनवर्स तो समझ जाएंगे कि यहाँ पर हमें कप्पा लेना है। तो कप्पा इक्वल टू क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो टू फाइव, ठीक है, साइमन सेंटीमीटर इनवर्स। तो कह रहा है कैलकुलेट इट्स molar conductivity, तो इसके एक molar conductivity को कैलकुलेट करिए। तो लेमडा एम इक्वल टू क्या होगा ये बता रहा है, पूछ रहा है। तो अब हमें सोल्यूशन लिखना होगा। तो सॉल्यूशन में लेमडा एम, ठीक है, तो लेमडा एम का हमें फार्मूला पता होना चाहिए। अब देखो लेमडा एम का ऐसा फार्मूला पता होना चाहिए जिसमें हमें कप्पा भी आ जाए और एम भी आ जाए, तो एक ही फार्मूला हमने पढ़ा है। तो कप्पा बाई क्या होता है, एम इंटू क्या होता है, वन थाउजेंड, क्लियर। तो कप्पा की वैल्यू जो है वो कितना है आपका जीरो पॉइंट जीरो टू फाइव है, और एम की वैल्यू है जीरो पॉइंट टू जीरो है और इंटू वन थाउजेंड है। अब डेसिमल हटा दोगे ऊपर का तो यहाँ लिख सकते हो twenty five divide by two hundred और इंटू इसको कैंसिल आउट करोगे तो जीरो जीरो उड़ गया, ठीक है, टू फाइव फाइव आ जाएगा और ट्वेंटी फाइव आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव फाइव जब कितना आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव, तो ये लेमडा एम इक्वल टू हो जाएगा। तो lambda M equal to one twenty five आ जाएगा। अब इसकी जो वैल्यू है वो यूनिट है वो क्या होता है, तो साइमन होता है, सेंटीमीटर स्क्वायर होता है और उसके बाद मोल इनवर्स होता है, ठीक है। तो इस टाइप से इसके क्वेश्चन को हम देखते हैं। तो एक और क्वेश्चन की हम बात करते हैं। तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि calculate the equivalent conductance of one molar H two S O four. अब कह रहा है कैलकुलेट करना किसका, Equivalent conductance, यानी हम कह सकते हैं पहले हमें क्या क्या गिवन है उसको देखना है। तो कह रहा है मोलरिटी दिया है, मोलरिटी दिया है एम इक्वल टू कितना है, वन मोलर दिया हुआ है, क्लियर। और उसके बाद सॉल्यूशन हुज conductivity is, कह रहा है इतना है, conductivity मतलब कप्पा दिया है, ठीक है। तो कप्पा इक्वल टू पूछ रहा है, तो कप्पा इक्वल टू हो गया आपका twenty six into ten power minus two, ठीक है। और ओम इनवर्स दिया है, ठीक है, और सेंटीमीटर इनवर्स दिया है, ठीक है। अब इससे कह रहा है कि लेमडा ई क्यू की वैल्यू बताओ, ये लेमडा ई क्यू की वैल्यू बताओ। तो आपको ये पता है कि अगर हम लेमडा ये अब सोल्यूशन निकालेंगे, अब फार्मूला रखेंगे तुरंत। अब देखो लेमडा ई क्यू है, तो lambda E Q equal to जो फार्मूला हमने पढ़ा है वो कप्पा बाई एन पढ़ा है और into one by thousand, into one thousand, clear, ये हमने देखा है। अब देखो यहाँ नॉर्मलिटी दिया है, यहाँ मोलरिटी दिया है। अब आपको ये प्रॉब्लम होगी कि हम कैसे निकालें इसको, तो हम क्या निकालें, जेड फैक्टर निकाल दें। अब देखो H two S O four की अगर हम बात कर लेते हैं, ठीक है, तो H two S O four अगर देखें तो किसमें ब्रेक हो रहा है, तो हम कहेंगे टू एच प्लस में, या फिर हम कहेंगे एस ओ फोर क्या हो जाएगा टू माइनस में। तो आप या तो दो प्लस ले लो या तो दो माइनस ले लो, तो जेड इक्वल टू कितना हो जाएगा टू। अभी हमने पढ़ा है कि नॉर्मेलिटी और मोलरिटी में रेशियो, ठीक है, N by M equal to पढ़ा है हमने क्या, जेड, ये हमने हम जानते हैं। अब इसको एम को, एम को उधर ले जाओ तो एन इक्वल टू क्या था, तो जेड इंटू एम था, ये हमने देखा है।
अब आपको जेड इक्वल टू कितना आ गया, टू आ गया, और इसके बाद मोलरिटी कितना है वन, तो यानी कि नॉर्मलिटी कितना आ जाएगा आपका टू आ जाएगा, ठीक है। तो इसको आप यहाँ पुट कर दो, आ गया समय। तो यहाँ पर हम lambda E Q equal to क्या आ जाएगा, कप्पा, कप्पा की वैल्यू है आपका twenty six into ten to power minus two है, और डिवाइडेड बाई यहाँ एन है, एन की वैल्यू कितना है टू है, और इंटू वन थाउजेंड, क्लियर। इसको कैंसिल का आउट करोगे तो थर्टीन आ जाएगा, और इसका हटाओगे तो ये जीरो हट जाएगा, वन थर्टी आ जाएगा, कितना आ जाएगा वन थर्टी हो जाएगा। और इसका यूनिट क्या होगा, तो यूनिट जानते हैं साइमन होता है, सेंटीमीटर स्क्वायर होता है, और इक्विवेलेंट क्या होता है, इनवर्स होता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर। तो इस टाइप से हम क्या करते हैं, क्वेश्चन को देखते हैं। और भी बहुत से क्वेश्चन हैं जिसका मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।